Hello guys, welcome to all of you learn with me. स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel learn with me में। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज़ इसे SUBSCRIBE कर लीजिएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा। आज हम पढ़ने वाले हैं Machine Input का Part-3, ठीक है। इसके पहले मैंने Part-1 और Part-2 पढ़ाया है। अगर आप लोगों ने अभी तक ये दोनों वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उसे जाकर देख लीजिएगा। Part-1 में हमने कुछ बेसिक बातें डिस्कस की थी और एक क्वेश्चन सॉल्व किया था, ठीक है। Part-2 में हमने क्या किया था, इसमें हमने असेंडिंग डिसेंडिंग सॉल्व किया था और इसमें हमने असेंडिंग डिसेंडिंग के साथ क्या सॉल्व किया था, नंबर्स वाले, ठीक है। ये दो पैटर्न हम लोगों ने सॉल्व कर लिए थे। आज मैं एक तीसरा पैटर्न बताऊंगी, ठीक है, तीसरे पार्ट में, तो हम उसे आज डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इनपुट ये रहा आप लोगों के सामने, ठीक है। ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है call not us ask me butter open eraser, ठीक है। ये वर्ड्स दिए हुए हैं, ठीक है। अब क्या किया, इसमें चार स्टेप्स बना रखा है ये, ठीक है। तो अब चलिए हम इसको जानने की कोशिश करते हैं कि इसने कौन सा पैटर्न यूज़ किया है, ठीक है। सबसे पहले मैं देख सकती हूँ इनपुट में लिखा है सबसे पहले कॉल और लास्ट पे लिखा हुआ है इरेजर, ठीक है, ये लिखा हुआ है। और पहले स्टेप में कॉल है क्या पहले? नहीं, कॉल के पहले क्या आ गया, बटर आ गया, ठीक है। कॉल के पहले क्या आ चुका है, बटर आ चुका है, ठीक है। तो इसने क्या किया, इस स्टेप में से उठाकर बटर को सामने ले आया, ठीक है। तो ये क्या हो सकता है, ये बटर आया सामने, हो सकता है ये दूसरा सबसे छोटा लेटर हो, ठीक है। हम देखते हैं और अभी क्या पैटर्न चल रहा है, ठीक है। क्या बोल रहा है उसके बाद, butter call not us me open eraser, eraser के बाद क्या लिख दिया इसने, आस्क लिख दिया है, ठीक है। तो अब मुझे क्या समझ में आ रहा है, इसमें हो सकता है ये पैटर्न फॉलो कर जाए कि सबसे छोटा को इसने लास्ट में लिखा, उसके बाद उससे बड़े को इसने बाद में लिखा, ठीक है। सबसे पहले इसने क्या किया, आस्क को लास्ट में लिख दिया, आस्क के इस इधर सामने क्या लिख दिया, बटर लिख दिया, ठीक है। पहले स्टेप में इसने क्या किया, सबसे छोटा लास्ट में, उससे थोड़ा बड़ा सेकेंड स्मॉलेस्ट किस में आ गया, सामने पे आ गया, ठीक है। तो अब दूसरे पे क्या करना चाहिए था, इसे सी है, एन है, यू है, ए है, एम है, बी है, ओ है और ई है। ये मैंने क्या किया है, सारे वर्ड्स के स्टार्टिंग वाले लेटर को मैंने लिख लिया है, ठीक है। अब सबसे पहले एक इस सब की प्लेस वैल्यू क्या आती है, 14, 21। ये मैंने प्लेस वैल्यू आप लोग को याद करा रखी है, अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखे प्लेस वैल्यू वाले तो प्लीज़ उसे जाकर देख लेना, ठीक है। तो आप लोग को इसमें हेल्प मिल जाएगी। ये क्या हो रहा है, सबसे पहले इसने एक लिखा, उसके बाद दो लिख दिया, ठीक है। एक इधर आ गया, दो इधर आ गया। अब क्या होना चाहिए था, दूसरे स्टेप में क्या किया इसने, कॉल बटर लिखा और इधर आस के बाद क्या लिख दिया है इसने, इरेजर लिख दिया, ठीक है। आस के बाद क्या लिखा, इरेजर लिख दिया। तो अब मुझे क्या समझ में आ रहा है, बी बी आया था तो अब तीन किधर आना था, मेरा जो पैटर्न चल रहा है उसके हिसाब से एक इधर आया, दो इधर आया, तीन इधर आना था, चार इधर आना था, ठीक है। तो कॉल कहाँ आना था मेरा, कॉल किधर आना था मेरा, आस के बाद कॉल आना था, पर आस के बाद कॉल आ रहा है क्या, नहीं, कॉल तो पहले आ गया भाई, ठीक है। कॉल क्या आ गया, पहले आ गया, ठीक है। अब क्या हो सकता है, जब कॉल पहले आ गया तो अब मेरे दिमाग में क्या चलेगा, पहले इस साइड क्या आया, पहले स्टेप में ए आया और बी आया, ठीक है। पहले क्या आ गया, ये आ गया पहले आस्क, और इधर क्या आ गया, बटर, ठीक है। अब आना क्या चाहिए था, आस्क के बाद इधर आना चाहिए था कॉल, और इधर आना चाहिए था कॉल के बाद कौन सा है बड़ा, C N U A M B O E, A और बी हो गया। सी के बाद क्या आना चाहिए था, इधर ई आना चाहिए था, ठीक है। इधर क्या आना चाहिए था, इरेजर आना चाहिए था, पर आ रहा है क्या, वैसा नहीं आ रहा है, मतलब ये पैटर्न फॉलो नहीं कर रहा है, ठीक है। ये पैटर्न फॉलो कर रहा है कि, कि सबसे छोटा इधर, उसके बड़ा इधर, ठीक है। ए के बाद बी, फिर इधर सी आना चाहिए था, ये फॉलो कर रहा है क्या, नहीं, मतलब ये पैटर्न नहीं फॉलो करेगा, ठीक है। और कोई सा पैटर्न फॉलो करता होगा तो अब हमें वो चेक करना पड़ेगा। अब मैं देख सकती हूँ पहले स्टेप में इसने लिखा बी और लास्ट में एक, ठीक है। दूसरे स्टेप में इसने लिखा सी, सी के बाद बी था, ए के बाद क्या लिखा इसने, ई, ठीक है, इतना भी समझ आया। तीसरे पैटर्न में क्या लिखा, एम सी बी, उसके बाद क्या लिखा इसने, ए ई ओ, ठीक है। चौथे पैटर्न में इसने क्या लिखा, एन एम सी बी और इसके बाद ए ई ओ यू। अब क्या देख सकती हूँ इसमें, मुझे इस तरफ दिख रहे हैं ए ई ओ यू, मतलब ये क्या है, वॉवेल है। हो सकता है भाई वॉवेल और कॉन्सोनेंट का कॉन्सेप्ट चल रहा हो, ठीक है। इधर मैं देख सकती हूँ, इधर क्या है, सारे कॉन्सोनेंट है, तो मतलब ये क्या है, वॉवेल और कॉन्सोनेंट फॉलो कर रहा है, ठीक है। अब सबसे पहले इसने क्या लिया, सबसे छोटा वॉवेल, उसके बाद उससे बड़ा वॉवेल, उसके बाद उससे बड़ा वॉवेल, उसके बाद उससे बड़ा वॉवेल, ठीक है। कॉन्सोनेंट में क्या किया, सबसे छोटा कॉन्सोनेंट, उसके बाद उससे थोड़ा बड़ा कॉन्सोनेंट, उसके बाद उससे थोड़ा बड़ा कॉन्सोनेंट, उसके बाद उससे थोड़ा बड़ा कॉन्सोनेंट, ठीक है। और पैटर्न कैसे चल रहे हैं हमारे, पैटर्न कैसे चल रहे हैं, बी इधर आया, बी के बाद सी इधर आया, सी के बाद एम इधर आया, ठीक है। मतलब ऐसे पैटर्न चलते जा रहा है, ठीक है। और इस तरफ वॉवेल वाले में एक इधर आ रहा है, दो इधर आ रहा है, तीन इधर आ रहा है, ठीक है। इधर इस सब कॉन्सोनेंट की तरफ क्या लिख रहा है, वो सबसे पहले लिखते जा रहा है, और वॉवेल की तरफ क्या लिखते जा रहा है, बाद में लिखते जा रहा है, ठीक है। कॉन्सोनेंट को वो क्या लिखते जा रहा है, पहले लिखते जा रहा है, और वॉवेल को बाद में लिखते जा रहा है, ठीक है। पहला कॉन्सोनेंट इधर आया, उसके पहले दूसरा कॉन्सोनेंट, ठीक है, उसके पहले अगला कॉन्सोनेंट। और वॉवेल में क्या हो रहा है, एक वॉवेल लिखा, उसके बाद दूसरा वॉवेल लिख रहा है, उसके बाद दूसरा वॉवेल लिख रहा है, ठीक है। ऐसे कुछ भी वो वॉवेल लिख रहा है। तो अब मुझे देखते पैटर्न क्या समझ में आ गया इनपुट के बाद।
इधर वो कॉन्सोनेंट आएगा, इधर वॉवेल आएगा, ठीक है। इधर क्या आएगा, कॉन्सोनेंट, इधर वॉवेल, और ये चलेगा कॉन्सोनेंट के पहले कॉन्सोनेंट ऐसे और वॉवेल के बाद वॉवेल, ठीक है। ये पैटर्न चल रहा है। अब चलते हैं हम हमारे इनपुट की तरफ, ठीक है, उसको हम सॉल्व करते हैं। इनपुट और क्वेश्चन ये रहे आप लोगों के सामने, ठीक है। क्या लिखा हुआ है, early morning read above so using interplay. अब मैंने सबसे पहले आप लोग को क्या बताया था, जब हमें पैटर्न पता चल जाए, अब हम सारे वर्ड को ई ए आर एल वाई ऐसा लिख के टाइम पास नहीं करेंगे बिल्कुल भी, ठीक है। M O R N I N G ऐसे टाइम पास नहीं करेंगे बिल्कुल भी, ठीक है। हम क्या करेंगे, पहले पहले लेटर को लिख लेंगे, और अगर ऐसा हुआ जैसे ई से एक आ गया अर्ली और एक आ गया इवनिंग मान लो, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, अर्ली को भी लिखेंगे और इवनिंग को भी, इसे हम पूरा लिखेंगे। क्यों? क्योंकि अगर हम दोनों को शॉर्ट फॉर्म में लिखेंगे तो हमें क्या हो जाएगी, प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, एक एक पहले वाले को लेटर को अभी लिखते हैं, ठीक है। इसमें कोई भी रिपीट नहीं हुआ है, इसलिए हम पहले पहले लेटर को लिख लेते हैं, ठीक है। इनपुट दिया हुआ है हमारा E M R A S U I और पी, ठीक है। ये आठ लेटर हमने लिख लिए, ये हमारे क्या हो गए, इनपुट के हो गए, ठीक है। ये क्या हो गए हमारे, इनपुट के हो गए। अब हम क्या करेंगे, ये इनपुट मुझे दिख रहा है, अब मैं पहला स्टेप बनाऊंगी। अब मैं क्या करूँगी, वॉवेल वॉवेल को इधर लिख के रख लेती हूँ। ई है, ए है, यू है और आई है, ठीक है। और कॉन्सोनेंट कौन सा है, ई हो गया, ए हो गया, यू हो गया और आई हो गया। कॉन्सोनेंट का हो जाएगा एम आर एस पी, ठीक है। ये हो गए मेरे वॉवेल, ये हो गए मेरे कॉन्सोनेंट, ठीक है। कॉन्सोनेंट और वॉवेल पता चल गए। अब हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। पैटर्न बिल्कुल समझ आ गया ना आप लोग को। अब हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं उसी पैटर्न पे, ठीक है। क्या करेंगे अब हम, सबसे पहले क्या लिखा था हमने, सबसे छोटा वॉवेल लिखा था, इसकी प्लेस वैल्यू पाँच, इसकी एक, इसकी इक्कीस, इसकी नौ, ठीक है। इसकी प्लेस वैल्यू थर्टीन, इसकी एटीन, इसकी नाइनटीन, इसकी सिक्सटीन, ठीक है। आप लोग देख सकते हैं कि प्लेस वैल्यू का कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इसमें। Reasoning में प्लेस वैल्यू बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, इसलिए मैंने सबसे पहले आप लोग को प्लेस वैल्यू का ही चैप्टर पढ़ाया था, प्लेस वैल्यू को ही याद करना सिखाया था, ठीक है। प्लेस वैल्यू को अगर आप लोगों ने याद नहीं किया तो प्लीज़ इसे याद कर लीजिए, बिना प्लेस वैल्यू याद किए हम ये सॉल्व नहीं कर पाएंगे, ठीक है। मैंने लिख लिया इतना। अब क्या देख सकती हूँ मैं, अब क्या देख सकती हूँ मैं, पाँच एक इक्कीस नौ, ठीक है। अब सबसे पहले क्या करना है, इधर कॉन्सोनेंट लिखना है, इधर वॉवेल लिखना है, ठीक है। तो वॉवेल सबसे छोटा कौन सा है, वॉवेल देख सकती हूँ मैं, ई ए यू आई में कौन सा है, ए है, तो ए आ गया लास्ट में, ठीक है। अब क्या रहेगा, वॉवेल आ गया सबसे छोटा। अब कॉन्सोनेंट सबसे छोटा कौन सा है, एम आर एस पी में तेरह अट्ठारह उन्नीस सोलह में तेरह है सबसे छोटा, मतलब एम है। अब बाकी क्या रहेंगे, एम हो गए, और ए हो गए, ठीक है। बाकी को क्या करेंगे हम एज इट इज़ लिख देंगे E R S U I P. ये बन गया हमारा पहला स्टेप, ठीक है। अब दूसरा स्टेप बनाते हैं हम। अब इधर एम के पहले आएगा, मतलब एम के पहले क्या आ जाएगा, तेरह के बाद क्या आना है, अट्ठारह उन्नीस सोलह में से सोलह, मतलब पी पी एम आ गया इधर, ठीक है। ये पी भी आ चुका है। अब क्या करेंगे, कॉन्सोनेंट के बाद आना है इधर, ठीक है, ए सॉरी वॉवेल के बाद आना है उधर, तो वॉवेल ए के बाद क्या आ जाएगा, ए ई यू आई में ए के बाद ई आ जाएगा, ठीक है, ए के बाद ई आ गए, ये भी हो गया, ठीक है। चार हो गए, बचे कितने, चार, कौन कौन से बच गए, आर एस यू आई, ठीक है। इतनी बातें आई समझ में। अब तीसरा पैटर्न क्या बोल रहा है मेरा, तीसरा पैटर्न बोल रहा है पी एम हो गया, ए ई हो गया, ठीक है। अब एम हो गया है, पी हो गया, तेरह हो गया, सोलह हो गया, बचा क्या अट्ठारह उन्नीस में से किसे लिखेंगे हम, अट्ठारह को, मतलब आर को, ये भी हो गया, ठीक है। अब इसमें क्या क्या हुआ, ए हो गया, ई हो गया, बचा क्या यू आई में से इक्कीस पहले आएगा कि नौ पहले आएगा, तो ऑब्वियसली क्या पहले आएगा, नौ पहले आएगा, मतलब आई आ जाएगा, ठीक है। ए ई आई हो गया, आर पी एम हो गया, इतनी बातें आ गई समझ में। बचा क्या यहाँ पे आई भी हो गया, एस और यू बच गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, चौथे में हम यू एस बचा है, इधर एस लिख देंगे, एस आर पी एम, और इधर क्या आ जाएगा, ए ई आई यू, ठीक है। ये हमारा क्या हो गया, Machine Input का ये क्वेश्चन लिख लिया हम लोगों ने, ये क्या हो गया हमारा सॉल्व हो गया, ठीक है। अब क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन क्या क्या बोल रहे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन बोल रहा है मेरा, ये तो हमने बना लिया, अब हम इसे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, which step is second step of arrangement. तो पांच ऑप्शन दिए रहेंगे, पूछ रहा है कि उसमें से कौन सा स्टेप है जो क्या है दूसरा स्टेप है अरेंजमेंट का, ठीक है। ये हमने अरेंज किया, उसका दूसरा स्टेप पूछ रहा है। तो जिस भी ऑप्शन पे दूसरा स्टेप लिखा रहेगा, मतलब P M R S U I A E ऐसा लिखे रहेगा, उसे हम क्या करेंगे, अपना आंसर कर देंगे, ठीक है, टिक कर देंगे उसे हम कि ये हमारा आंसर है, ठीक है। जहाँ पे भी हमें P M R S U I A ये सेकंड वाला दिख गया, वो हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसमें सेकंड स्टेप पूछा था, हमने सेकंड स्टेप को टिक कर दिया। अब क्या बोल रहा है दूसरा question, which element is second to the right of third from the left element in step third, ठीक है। कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो क्या है, राइट से कितना है, सेकंड है, और लेफ्ट से कितना है, थर्ड है, मतलब लेफ्ट से थर्ड और राइट से सेकंड नहीं बोल रहा है, क्या बोल रहा है, third from the life left है, जो लेफ्ट से जो थर्ड है उसके सेकंड राइट पे कौन सा है। तो हम इसमें कैसे सॉल्व करते हैं और कौन से स्टेप में पूछा है, तीसरे स्टेप में, ठीक है। क्या पूछ रहा है, कौन सा एलिमेंट है जो तीसरे स्टेप के लेफ्ट से थर्ड के राइट सेकंड पे है। अब ये सब हमें लैंग्वेज समझ नहीं आती, हम क्या करेंगे, हमने देखा राइट, हमने देखा लेफ्ट, अलग अलग है तो हो जाएगा एडिशन, मतलब जुड़ जाएंगे, अलग अलग हैं तो जुड़ जाते हैं। ये भी मैंने आप लोग को सिखा रखा है, ठीक है। ये बहुत सारे चैप्टर में हमें यूज़ होता है, इसलिए मैंने इसको आपको पहले ही सिखा रखा था, ठीक है। बेसिक हमने पहले ही डिस्कस कर लिया है।
अगर आप लोगों ने पहली दूसरी क्लास नहीं देखी तो उसे जाकर देख लेना, ठीक है, ताकि आप लोग को ये बेटर समझ आ जाए। पूरा डिटेल में हमने डिस्कस किया था इसे। और ये हो गया, राइट से सेकंड आ गया, लेफ्ट से थर्ड। अब हम क्या करेंगे, अलग अलग है तो उसे ऐड कर दिए, जोड़ दिए, कितना आ गया, फिफ्थ। और लेते कहाँ से है, जहाँ से फ्रॉम लिखा रहता है। फ्रॉम किधर से लिखा है, लेफ्ट से, ठीक है, तो लेफ्ट से कितना आएगा, फिफ्थ लेना है। इनडायरेक्टली ये क्या बोल रहा है कि लेफ्ट से हमें क्या लेना है, फिफ्थ लेना है। तो विच एलिमेंट इज़ लेफ्ट से जो फिफ्थ है किसमें, तीसरे स्टेप में। तीसरे स्टेप में लेफ्ट से पांचवा हमें देखना है। तीसरा स्टेप ये रहा, लेफ्ट से पांचवा, एक दो तीन चार पाँच। यू आ रहा है, यू से मैं देख सकती हूँ क्या दिया हुआ था मुझे, यूजिंग, ठीक है, यू से क्या दिया हुआ था, यूजिंग, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, यूजिंग, ठीक है। अभी क्या बोल रहा है तीसरा स्टेप, हाउ मेनी, सॉरी तीसरा क्वेश्चन क्या बोल रहा है, how many steps are required for the final arrangement, ठीक है। फाइनल अरेंजमेंट के लिए हमें कितने स्टेप की ज़रूरत पड़ी, तो हम देख सकते हैं पहला स्टेप, दूसरा, तीसरा और चौथा। तो आंसर क्या आ जाएगा, चौथे स्टेप की, चार स्टेप की हमें ज़रूरत पड़ी, ठीक है। आंसर क्या आ जाएगा, चार, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, चौथा question, which element will be seventh from the right in step first, ठीक है। पहले स्टेप में राइट साइड से सातवां एलिमेंट कौन सा होगा पूछ रहा है। पहला स्टेप ये रहा, ठीक है, सॉरी एक मिनट, एम है, ई है, आर है, क्या लिखा था, एम ई आर एस और यू और आई, ठीक है। क्या पूछ रहा है, पहला स्टेप ये जो है इसमें सेवेंथ राइट साइड से सेवेंथ कौन सा होगा, ठीक है। तो राइट साइड मतलब इधर एक दो तीन चार पाँच छः सात, ई आ रहा है, ई से मैं देख सकती हूँ क्या दिया हुआ है, अर्ली, तो आंसर क्या हो जाएगा, अर्ली, ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा, अर्ली। आंसर क्या आ गया, अर्ली, ठीक है। तो आप देख सकते हैं पहले का आंसर आया हमारा सेकंड स्टेप, दूसरे का आंसर आया था यूजिंग, तीसरे का आया चार, चौथे का आया अर्ली, ठीक है। ये समझ में आ गया। आज हमने क्या डिस्कस कर लिया, वॉवेल और कॉन्सोनेंट वाले कॉन्सेप्ट, ठीक है। यहाँ पे इसने वॉवेल लिखा था, यहाँ पे कॉन्सोनेंट, ठीक है। हो सकता है आपको इसी में चेंज करके दे दे, इधर वॉवेल लिख दे, इधर कॉन्सोनेंट लिख दे, ठीक है। यहाँ पे छोटे से बड़ा लिया था हमने, हो सकता है कि बड़े से छोटा ले ले, ठीक है। एक तो छोटे से बड़ा लिया हमने, और ये क्या क्या कर सकता है, बड़े से छोटा ले सकता है, ठीक है। हो सकता है एक छोटे से बड़ा ले ले, एक बड़े से छोटा, या फिर इसे बड़े से छोटा ले ले, इसे छोटे से बड़ा। क्या बोल रही हूँ मैं, यहाँ पे ए था, यहाँ पे बी था, यहाँ पे सी है, यहाँ पे ई है मान लो, ठीक है। इसने क्या लिया, एक के बाद पाँच लिया, दो के बाद तीन लिया, ठीक है। हो सकता है ए ई इधर आ जाए और दो तीन इधर आ जाए, ठीक है। बी और सी ऐसे पलट सकते हैं, ठीक है। इसे ही सी और बी लिख सकता है, मतलब ये घटते क्रम में हो जाएगा, तीन के बाद दो। इसे ये एक और पाँच आया, ये भी घटते क्रम में हो गया, ठीक है। ए और ई और ए भी लिख सकता है बढ़ते क्रम में, ऐसे कुछ भी दे सकता है वो, ठीक है।
घटते क्रम में दे सकता है, असेंडिंग ऑर्डर, डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, कुछ भी वो दे सकता है वॉवेल और कॉन्सोनेंट का। मैंने आप लोग को सिर्फ एक तरीका बता दिया कि वॉवेल और कॉन्सोनेंट से इस तरीके के क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि इस टाइप के अगर जितने भी क्वेश्चन आएंगे आप उसे आसानी से सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। आज की क्लास को हम यहाँ पे एंड अप करते हैं, ठीक है। ये पैटर्न भी हमने डिस्कस कर लिया, कल फिर मुलाकात होगी एक नए पैटर्न के साथ, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि मैंने आज आप लोग को जो समझाया वो आप लोग को समझ आया होगा, ठीक है। तो चलिए session को एंड अप करते हैं। Till then keep learning, keep practicing, thank you and bye bye.